एलो दोस्तों आप सभी का हमारे फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे How to confirm heat in female dogs एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है आपके और हमारे बीच में कि आपको पता नहीं चल पाता कि आपकी female dog कब heat पर आई है तो चलिए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि आप किस तरीके से जान सकते हैं आपकी female dog कब heat पर आई है इसके दो symptoms होते हैं दो symptoms के जड़ी आपको female dog सो करती है कि आपकी female dog कब heat पर आईगी और मैं कुछ timings बता देता हूं जिससे कि आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अभी ये टाइम में आपकी female dog के heat पराने का तो इससे पहले बोलूँगा अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजे क्योंकि हम पिछले 2,5 साल से मेहनत कर रहे हैं और अभी हमने almost 500 वीडियो पोस्ट कर दिये लेकिन responses आप देख सकते हैं कि हमने अभी तक सिर्फ सारे 3000 subscribers गेन किया तो अब यह हमारा motive हम सिर्फ 500 वीडियो और पोस्ट करेंगे उसके पाद हम यह चैनल बंद करने वाले हैं अगर आप चाहते हैं इस तरीके के continue वीडियो को देखना तो हमारे चैनल को subscribe कीजे ताकि हम इस जर्णी को और continue कर सकें तो चलिए इस वीडियो को पहले सुरू करते हैं female dogs जब भी आप कोई female dog लेकर आते हैं तो वो सबसे पहला heat का जो first heat का time होता वो होता है 7 to 9 month जब female dog 7 महिने की होती है उस समय से लेकर 9 महिने के age में first heat आने का chance होता है जिससे पता चलता कि आपकी female dog healthy और आने वाले समय में second heat बहुत सटिक time पर आएगी दूसरे heat पर आने का time female dogs का होता है 9 महिने से लेकर 12 महिने के बीच में 9 महिने से 12 महिने के बीच में वो कभी भी heat पर आ सकती है एप्रॉक्स अगर late भी होता तो 15 महिने तक मतलब वो एक साल की होते होते दूसरे heat पर आ जाएगी उससे में आप मेटिंग करवा सकते हैं कई बार क्या होता है कि आपकी female dog 15 महिने हो गए 18 महिने हो गए तो भी heat पर नहीं आती है तो उसका reason होता है proper तरीके से आप उसे nutrition नहीं दे रहे हैं दूसरा हो सकता है उसे जो supplements की जरुवत है उसके biological health को fit रखने के लिए आप वो नहीं दे रहे हैं या हो सकता है कि आप उसे proper atmosphere नहीं दे रहे हैं इस वज़े से भी कई बार female dog late heat पढ़ाती है दूसरा problem होता है कि उसके genetic problems हो सकता है अपने जहां से उसे लाया है वहां सही कुछ genetic problem इसमें आया है जिससे कि आपकी female dog heat पर नहीं आ रही है इसका भी solution बहुत अच्छे तरीके से आप हमारी टीम से contract कर सकते हैं वह आपको expert knowledge के जरी आपको सटिक supplement बता देंगे सटिक दवाईयां बता देंगे जिससे कि आपकी female dog heat पर आ जाएगी दूसरा sign आपकी female dog क्या सो करती है वह female dog आपकी swelling सो करती है उसके private part में देखेंगे जब वह हीट पर होगी तो बहुत जादा swelling हो जाएगा यह सो करता है कि आपकी female dog heat पर है कई बार क्या होता है कुछ लोगों कि प्राइवेट पार्ट में swelling आता है तो बहुत जादा डर जाते हैं बहुत जादा घबरा जाते हैं उन्हें लगता है कि सब्सक्राइब चोट लग गया हो लेकिन असा नहीं होता कई बार मतलब हीट के लगा कि आपकी female dog healthy है आपकी female dog जैसे ही heat पर आना बंद कर दी आप समझ लिए कि आपकी female dog बिमार होने वाली है क्योंकि female dogs की body में जितना भी गंदगी बनता है वो उसके periods के time पर discharge होता है और उसी के जरी वो पूरे साल healthy रह पाती है अब इस चीज को इनसे और कीजिए कि आपकी female dog time to time heat पर आ रही है या नहीं दूसरी चीज अगर आप इस के बारे में अगर कुछ आप suggestion चाहते हैं आपको यह जानना है कि आपकी female dog को क्या proper खाना देना चाहिए कि आप proper nutrition देना चाहिए जिसे कि आपकी female dog सही समय पर heat पर आए तो हमने एक छोटा सा platform launch किया है जिस पर हम आपके dog के लिए एक proper diet plan एक proper consultation प्रोवाइड करवाते हैं consultation मतलब होता है हमारे doctor साब से बात करते हैं हमारे breeders से बात करते हैं जिनके पास 10 से 15 साल का experience है और वो आपको बताते हैं कि आप किस तरीके से अपने female dog को healthy रख सकते हैं female dog को proper समय पर heat पर ला सकते हैं यह सारी चीजों के बारे में बताते हैं अगर आप इसका help लेना चाहते बेल एकन प्रेस कर देजिए ताकि हमारे दौरह जो भी इस topics related videos बनाए जाए उसका notification आप तक सबसे पहले पहुंच सके